नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मैं नेहा और आज हमारे साथ हैं डॉक्टर एस पी देबुका, जो कि एक हड्डी रोग विशेषज्ञ हैं, डॉक्टर रेखा देबुका, जो कि एक स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं, और दोनों Debuka Nursing Home में सालों से अपनी सेवा प्रदान कर रहे हैं। तो आइए चलते हैं, इनसे ढेर सारी बातें करते हैं।
नमस्ते, मैं डॉक्टर एस पी देबुका।
नमस्कार, मैं डॉक्टर रेखा देबुका, स्त्री रोग विशेषज्ञ।
सर, Debuka Nursing Home की शुरुआत आपने कब और कैसे की थी?
ये Debuka Nursing Home की शुरुआत उन्नीस सौ छियासी में हुई थी। उस समय आज भी हैं प्रोफेसर जनक प्रसाद केमिस्ट्री के गया के। हम लोगों ने नर्सिंग होम के लिए जो भी ज़रूरी सामान है खरीदने के लिए फंड जुटाया, जिसमें उनका भी काफ़ी सहयोग था। उन्होंने दस हज़ार रुपया हम लोगों को उस समय उधार दिया था।
उस समय नर्सिंग होम्स का कल्चर नहीं था, थे नहीं, तो हम लोगों ने खोला तो हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। काफ़ी शहर के लोग जो है अच्छे अच्छे पेशेंट्स, अच्छे अच्छे क्लास के, अच्छे अच्छे सब आए। हमें मौका मिला उनका सर्विसेज देने का, उनकी सेवा करने का, और इस तरह से करते चले गए। शुरू में तो फिर छोटा नर्सिंग होम था, फिर हम लोगों ने तुरंत ही दो साल तीन साल बाद ही एक दूसरी जगह खरीद ली, फिर उसको हमने डेवलप किया, उसको धीरे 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 हमने नर्सिंग होम को बढ़ाया। हमारे पास फाइनेंस नहीं था, पैसे नहीं थे, हम काम करते गए, कमाते गए, उसी पैसे को नर्सिंग होम में लगाते गए। हम बहुत धीरे धीरे डेवलप किए। हमने अपना जो खरीदा था उसको पहले रिमॉडल किया, तो फिर उसका एक तल्ला ऊपर बनाया। उसमें हमने आपस आपस में हम लोग दोनों जोड़ते थे कि इतना ही पैसा है कि हम इसका पिलर और इसका रूफ तक उठा पाएंगे। फिर उसके बाद काम करते गए, पैसा आया तो उसमें हमें लगा कि नहीं हम रूम्स बना लेंगे। ऐसे करके हम ग्रेजुअली नर्सिंग होम को बढ़ाते चले गए और नर्सिंग होम बढ़ता चला गया। हम जुनून से दोनों ने मिलकर दिन रात खूब काम किया और हमारे पास पेशेंट्स बहुत आए। तो लोगों को एक साफ सुथरा, एक अच्छी एक जगह नज़र आई। फैसिलिटीज़ उतनी नहीं थी उस समय हमारे पास, क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं थे कि हम उसको बहुत चमक धमाका बनाएं, लेकिन हमें सेवा करने का बहुत मौका मिला, बहुत पेशेंट्स मिले, हर तरह का केसेस हम लोग लेने लग गए।
इस समय में लगभग पंद्रह लाख से ज़्यादा मरीजों का इलाज हुआ, चालीस से पचास हज़ार सर्जरी हुई और लोगों का साथ मिला। हम लोग इलाज करते गए, कारवां बढ़ता गया, नर्सिंग होम का आकार भी कुछ बढ़ा, लोगों का प्यार मिलता गया और आज हम लोग की एक विशेष पहचान है। इलाज का मोटो भी हमारा यही है कि किफ़ायती इलाज हो, अच्छा इलाज हो, सस्ता इलाज हो और मरीज खुश रहे।